हेलो दोस्त, स्वागत है Mcqworld में। दोस्तों यहाँ पर एक बड़ी खबर रेलवे की तरफ से निकल के आ रही है, जहाँ पर दोस्तों जो सारी इक्कीस आरआरबी और सोलह RRC है उनको दोस्तों यहाँ पर ख़त्म किया जाएगा। और ग्रुप डी की एग्ज़ाम कौन लेगी, TCS या NSEIT, दोस्तों दोनों में से ग्रुप डी की एग्ज़ाम कौन लेगी, ये सारा चीज़ दोस्तों हम लोग जानेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो में बने रहें। दोस्तों प्रयागराज से निकलने वाले एक समाचार में आज के डेट में यहाँ पर ये खबर छपी है कि प्रयागराज समेत देश के सभी आरआरबी और RRC बंद करने का प्रस्ताव पारित किया गया है। दोस्तों रेलवे नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के माध्यम से रेलवे में नियुक्तियों की तैयारी में है। दोस्तों रेल, रेलवे आरआरबी और RRC को बंद करने के लिए एक प्रस्ताव पारित किया था। केंद्रीय वित्त मंत्रालय के principal economic adviser Sanjeev Sanyal ने इसको तैयार किया था और इस प्रस्ताव को मंत्रिमंडल सचिवालय से दोस्तों हरी झंडी मिल गई है और रेलवे सारे जोनल रेलवे को जरूरी कार्रवाई करने के लिए भेज दिया गया है। रेलवे में होने वाली सारी नियुक्तियों को अब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के माध्यम से कराया जाएगा और अब आरआरबी और RRC को भी नियुक्ति जो है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा ही होगी। दोस्तों अब आरआरबी और RRC को नियुक्ति प्रक्रिया के लिए अब कोई भी ज़रूरत नहीं रह जाएगी। दोस्तों रेलवे स्कूल की अगर हम बात करें तो जितने भी रेलवे विद्यालय हैं उनको केंद्रीय विद्यालय संगठन के अंतर्गत दे दिया जाएगा और जहां केवीएस के रेलवे की स्कूल को को हैंडल नहीं कर पाएगी वहां पर स्टेट गवर्नमेंट उस स्कूल को स्टेट गवर्नमेंट को उस स्कूल को सौंप दिया जाएगा। दोस्तों देश भर में इसका विरोध होना शुरू हो गया है और दोस्तों रेलवे यूनियन भी इसका विरोध करेगी, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं रेलवे स्कूल को भी बंद करने की पूरी तैयारी है। चलिए दोस्तों अब हम लोग आगे जानेंगे कि ग्रुप डी की जो एग्ज़ाम है वो TCS या N S N S C I T कौन करवाएगी। दोस्तों रेलवे ग्रुप डी की एग्ज़ाम TCS या NSEIT करवाएगी, दोनों में से कौन करवाएगी। दोस्तों जिस तरह से एवरीडे न्यूज़ चैनल पर उन्होंने बताया है कि एग्ज़ाम जो है NSEIT ले रही है, लेकिन दोस्तों इसका कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। लेकिन दोस्तों एवरीडे न्यूज़ चैनल पर 20 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं, तो उसमें कुछ लोग ऐसे होंगे जो जिसको इंटरनल कोई इन्फॉर्मेशन है और उन्होंने पूरी सिक्योरिटी के साथ बोल रहे हैं कि NSEIT ही आपका एग्ज़ाम ले रहा है ग्रुप डी का। तो दोस्तों NSEIT आपका एग्ज़ाम ले रहा है हो, लेकिन दोस्तों अभी तक इसका कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है कि TCS या NSEIT exam conduct करवाएगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मुझे जो है फोर्टी सिक्सटी का चांस लगता है। फोर्टी परसेंट है कि TCS exam ले और सिक्सटी परसेंट जो चांस है वो NSEIT exam ले सकती है। दोस्तों अगर NSEIT को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना होता तो अब तक दोस्तों एग्ज़ाम शुरू हो गया होता, लेकिन दोस्तों अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। दोस्तों NSEIT एक छोटी कंपनी है, लेकिन दो, दोस्तों इसने भी रेलवे आरपीएफ वगैरह का जो है एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई है, लेकिन दोस्तों उस टाइम दोस्तों बहुत सारी धांधली भी इसमें हुई है। तो दोस्तों मेरा मानना है कि जो एग्ज़ाम है वो TCS ही सही करवाएगी। दोस्तों NSEIT में सब दोस्तों बहुत सारी धांधली होती आई है, पीछे भी जितने भी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए हैं इसका कोई भी एग्ज़ाम दोस्तों पूरी साफ़ सुथरा नहीं है। दोस्तों इसमें दोस्तों बहुत काफ़ी मात्रा में दोस्तों इसमें धांधली होती है। तो चलिए दोस्तों यही एक छोटा सा अपडेट देना था, और जैसे ही कोई रेलवे का अपडेट आता तो मैं इस चैनल पे अपलोड कर दूंगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर करें, और अगर दिल करे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो जय हिंद, जय भारत।